हाँ तो फ्रेंड्स शुरू करते हैं आज की क्लास। ये है नाउन की फोर्थ क्लास, ये लास्ट क्लास होगी नाउन की और इसी, इसी के साथ जो है नाउन हमारा चैप्टर फिनिश हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे मैंने लास्ट चैप्टर में कहा था कि जितने भी ये जो आपको वर्ड्स दिख रहे हैं, ठीक है, नाउन दिख रहे हैं, ठीक है, वो किस तरह से प्लूरल केस में यूज़ होते हैं, ठीक है। मैं कहूँ द, देखो the proceeds were deposit in the bank, मैं कह चुका हूँ कि जो प्रोसीड है यहाँ पे, यहाँ पे जो प्रोसीड है इसका मतलब होता है क्या, आपका आ, आपके जो है ना प्रोसीड्स होता है कि जो आपकी आ, कमाई हो, ठीक है, ठीक है, वो जमा हो, हो गई है, ठीक है, तो ये हो गया। और ज, और फिर देखो आर्म्स, आर्म्स हो गई आपके जो आपके क्या बोलते हैं भीख हो गई, ठीक है, were given into the bag, given to the beggars, ठीक है। और ये किसमें, इस देखो इसमें एस दिखेगा आपको, ठीक है। और रिचेज होता है नेवर गिव यू हैप्पीनेस, जो आपकी अमीरी होती है, ठीक है। रिच मने क्या होता है, अमीर। रिच मने क्या होता है दोस्तों, रिच मने क्या होता है, रिच मने होता है अमीर, ठीक है। रिच मने मीन्स होता है अमीर, बट एस लगने से क्या बनता है, रिचेज, जिसका मतलब होता है अमीरी। क्या होता है, अमीरी, ठीक है। तो अमीरी आपको कभी भी हैप्पीनेस देगी, ये सब है। जैसे कस्टम्स है, मैं ऑलरेडी कह चुका हूँ, जो हमारा कस्टम होता है ना, कस्टम, अगर हम कस्टम की बात करें तो ये होता है रीति रिवाज। क्या होता है, रीति रिवाज, रिवाज, ठीक है, ये होते हैं रीति रिवाज, ठीक है, जो हमारा कस्टम होते हैं, ठीक। और कस्टम्स जो होता होता है, ये होता है कस्टम एस लगने से होता है, जैसे हमारा जीएसटी है या टैक्स, टैक्सेशन देख लो, ठीक है, टैक्स सिस्टम जो होता है उसको कस्टम्स बोलते हैं, ठीक है, जो हमारा जो टैक्स लगता है, ठीक है, उसको कस्टम्स बोलते हैं एस लगने के बाद। अब यहाँ पे देखिए आप वेजेस, वेजेस में देखिए, वेज, वेजेस का टू टाइप से आप इसका यूज कर सकते हैं, सिंगुलर और प्लूरल के केस में, ठीक है। प्लूरल के केस में तब यूज होगा जब वेजेस का मीनिंग जो है लेबर होगा, जो हमारी लेबर होती है ना, काम करने वाला, काम करने वाले, ठीक है, लेबर, उनको भी वेजेस बोलते हैं। जैसे उनके wages were being paid into accounts, जो आपकी जो दिहाड़ी जिसको बोलते हैं, जब आप कोई काम करते हो फिर आपके जो दिहाड़ी मिलती है शाम को, ठीक है, पर डे की, वो उसको भी वेजेस बोलते हैं, ठीक। और एक सेकंड केस में वेजेस का यूज होता है रिजल्ट के केस में, ठीक है, जो आपका आउटकम आता है, ये फिर ये रिजल्ट के केस में जब यूज होगा तो ये सिंगुलर यूज होगा। Wages of hard work is sweet, देखो जो हार्ड वर्क है उसका जो, आ, उसके जो रिजल्ट है वो कैसा होता है, हमेशा स्वीट होता है। तो वेजेस सिंगुलर यूज हुआ, इसलिए मैंने यहाँ पे इज यूज किया है। और यहाँ पे लेबर के सेंस में यूज हुआ कि जो आपकी दिहाड़ी है, मजदूरी है, वो आपके खाते में डाल दी जाएगी। तो इसमें देखिए यहाँ पे मैंने आर यूज करा है वेजेस के साथ, बट बल, देखने में तो ये प्लूरल लग रहा है, ठीक है, और ये भी प्लूरल लग रहा है, बट इन वेजेस का मीनिंग ही अलग अलग है। एक केस में लेबर के लिए यूज होगा, एक केस में रिजल्ट के लिए, ठीक है। तो ये इस तरह से नाउन का इस तरह से यूज करेंगे। अब देखिए With hyphenated nouns we do not use plural forms. जितने भी हाइफनेटेड होता है, हाइफनेटेड मीन्स होता है दोस्तों डैश, ठीक है। क्या होता है इसके मीनिंग? डैश। जैसे फाइव डे ट्रिप, तो फाइव डे ट्रिप, तो एक्चुअली ये जब फाइव डे ट्रिप बताया मैंने, ये सिंगुलर को रिप्रेजेंट कर रहा है, सिंगुलर की जो पाँच दिनों की, पाँच दिनों की जो ट्रिप है, पाँच दिनों की, यानी कि ट्रिप तो एक है ना, भले ही उसमें पाँच दिन हो बट ट्रिप तो एक है ना, तो इसलिए उसको सिंगुलर काउंट करेंगे, फाइव डे ट्रिप, ठीक है। तो ये क्या यूजिंग डेज क्या हो जाएगा? रॉन्ग। आपको डेज नहीं लिखना है, आपको डे ही लिखना है, ठीक है। अब फाइव देखने से आप ये मत समझिए कि ये प्लूरल है इसलिए हम डेज कर देंगे, डेज नहीं करना है, डेज नहीं करना है गाइस, आपको सिर्फ और सिर्फ फाइव डे लिखना है, क्योंकि फाइव डे में पाँचों दिन को मिलके ही तो बन रहा है कितना, एक ट्रिप बन रही है, ये पूरी ट्रिप ही की बात हो रही है सिंगल, ठीक है। इसी तरह से ten rupees note, ten rupee note होगा, टेन रुपीज मत करना। देखो इसमें वंस अगेन रुपी होगा, क्यों? क्योंकि टेन, टेन, देखो भले ही उसमें रुपीज कितने हैं, टेन है, बट वो है तो एक ही नोट है ना पूरा, तो इसलिए एक नोट की बात हो रही है, ten rupees note, ten rupee note होगा, टेन रुपीज नहीं बोलेंगे, ठीक है। रुपीज लिखना क्या हो जाएगा, रॉन्ग हो जाएगा, तो इसलिए रुपीज ना लिखें, रुपीज लिखना रॉन्ग हो जाएगा, ठीक। इस तरह से a six mile race, six mile race होगा ना कि सिक्स माइल्स होगा, ठीक है, माइल्स लिखना रॉन्ग हो जाएगा। और इसी तरह से twenty foot long field, twenty foot देख रहे हो आप, अगर मैं फुट लिख रहा हूं, मैं फिट नहीं लिख रहा हूं, फीट होती है इसकी प्लूरल फॉर्म, ठीक है। फीट माने होता है एक से ज्यादा फुट जब होते हैं, ठीक, बट मैं इसको सिंगुलर यूज कर रहा हूँ, फुट ही यूज कर रहा हूँ, क्यों? क्योंकि ट्वेंटी फुट लॉन्ग फील्ड है ना, लॉन्ग फील्ड है ट्वेंटी फुट, तो इसलिए ट्वेंटी के साथ हाइफन, देखो हाइफन में डैश यूज कर रहा हूँ जिस केस में, वहाँ पे हम सेकंड वाला जो रखते हैं नाउन, जो हम नाउन यूज करेंगे वो हमेशा सिंगुलर यूज करेंगे, एस और एस उसे प्लूरल मत बनाइए, एक वचन होगा वो, एक वचन यानी कि सिंगुलर, ठीक है, वो क्या होगा, सिंगुलर होगा गाइस, ठीक है, प्लूरल नहीं बनाना है उसे। They stayed in five star hotel, देखो एक होटल्स है फाइव स्टार, अगर मैं कह रहा हूँ फाइव स्टार होटल्स, हाँ यहाँ से आप प्लूरल बना सकते हैं, क्योंकि हो सकता है ये कोई, अ, बाहर से आया हो किसी सिटी में, वो पर डे जो है फाइव स्टार होटलों में रुका हो, एक दिन दूसरे स्टार होटल में, एक दिन फाइव स्टार के दूसरे होटल में, एक से ज़्यादा होटलों में रुका हो, तो इसको तो आप बना सकते हो प्लूरल, कोई दिक्कत नहीं, क्योंकि एक से ज़्यादा होटल में रुका हुआ हो सकता है, ठीक है, इसको आप कह सकते हो प्लूरल, बट आप फाइव स्टार को प्लूरल, प्लूरल ना कीजिए, ठीक है। देखो मैंने हाइफन के साथ फाइव स्टार्स मत करिए, ठीक। Hotels means more than one, कि वो जो स्टे किया होगा उसने एक से ज़्यादा होटल में रहा होगा, ठीक है। जैसे आज एक फाइव स्टार के दूसरे होटल में रहा होगा, दूसरे, फिर जब वो वापस अपने सिटी में जाएगा तो लोगों को कह सकता है वो कि मैं जो रहा, मैं क्या रहा, फाइव स्टार होटल्स में रहा, फिर वो होटल्स हो जाएँगे क्योंकि एक से ज़्यादा होटल में रहा, बट फाइव स्टार को ये नहीं कह सकता हो कि फाइव स्टार्स नहीं करेगा वो, स्टार्स नहीं करेगा, ठीक है, फाइव स्टार्स नहीं करेगा, ये रॉन्ग हो जाएगा, फाइव स्टार ही बोलेगा। तो इस तरह से इसका यूज होगा। ये किसमें है, हाइफनेटेड जो होते हैं, हाइफनेटेड मीन्स जिसमें हमारा हाइफन लगते हैं, इस टाइप के जो होते हैं, ठीक। I think I hope you got it. फिर नंबर प्लस नाउन में किस केस में होता है, ठीक है, ये सिंगुलर न्यूमेरिक, जब न्यूमेरिकल एडजेक्टिव्स आएँगे ना तो वो सिंगुलर के साथ यूज करेंगे। कैसे देखो, two hundred, four thousand, five lakh, ten dozen, three million, ten billion, इस टाइप से, ठीक है। आप देखिए यहाँ पे आपको लग रहा होगा टू हंड्रेड, अगर आप टू हंड्रेड की बात करें तो आपको लग रहा होगा कि टू हंड्रेड तो प्लूरल है, टू हंड्रेड एक से ज़्यादा है तो इसलिए हम यहाँ पे हंड्रेड्स करेंगे। नहीं, आपका जो ये एडजेक्टिव है ना, ये न्यूमेरिकल एडजेक्टिव्स है, ठीक है। जब ये न्यूमेरिकल एडजेक्टिव इसके साथ यूज होगा, ठीक है, तो आप हमें क्या करेंगे, हम हम हमेशा इनको क्या रखेंगे, सिंग, इसको प्लूरल नहीं बनाएँगे, ठीक है, सिंगुलर ही रखेंगे, थाउजेंड्स नहीं करेंगे, लैक्स नहीं करेंगे, डोजन्स नहीं करेंगे, मिलियंस नहीं करेंगे, बिलियंस नहीं करेंगे, टेन बिलियन, थ्री मिलियन, इस तरह से यूज करते हैं। जैसे I give him three hundreds rupees, अब देखो हंड्रेड्स गलत हो जाएगा, ये रेड से डिनोट हो रहा ना, तो ये एस नहीं लगेगा, हम कहेंगे I gave him three hundred rupees, कि मैं उसे कितना दिया, थ्री हंड्रेड रुपीज दिया। तो आप क्या करें, इसके अलावा आप इसको प्लूरल बना दीजिए, इसको आप प्लूरल बना सकते हैं, या कह दो कि I gave him two hundred rupee note, जैसे कि मैं पहले कहा, तो यहाँ से भी हटा दीजिए, यहाँ से भी हटा दीजिए, तो I gave him two hundred rupee note, two hundred rupee note, rupees note नहीं कीजिए। अगर आपको टू हंड्रेड के आपने माना एक से ज़्यादा नोट दिए दो सौ के, तो आप नोट्स कर दीजिए, I gave him two hundred rupee notes, फिर आप यहाँ इसको प्लूरल बना दीजिए, आप इस लास्ट में जो यूज हो रहा नाउन इसको प्लूरल बना दीजिए उसके इसमें। अगर माना आपने एक गट्ठी दे दी सौ सौ दो दो सौ के नोटों की, एक से ज़्यादा नोट है उसमें, अगर आप वो दे रहे हैं तो उसके इसमें आप इसको बना दीजिए प्लूरल, ठीक है, इस तरह से करते हैं। जैसे he gave me five dozens book, देखो उसने दी, गैव सेकंड फॉर्म है तो ये तो आपने टेंस में पढ़ लिया था, ठीक है। He gave me five dozen, देखो डोजन्स नहीं करना है, बुक्स, देखो मैं यहाँ पे एस लगा सकता हूँ, अगर मैंने सपोज दैट एक डोजन है, बारह बुक इस बंडल में है, बारह बुक इस बंडल में, बारह बुक इस है, तो इस टाइप के अगर उसने सपोज फाइव बंडल दिए, कितने दिए, फाइव बंडल, तो इसको क्या कहेगा वो, he gave me five dozen books, तो ये बुक्स हो जाएगी, ठीक है, फाइव डोजन यानी कि अलग अलग बंडल है ये फाइव डोजन के, ठीक है, तो इससे ये डिनोट हो जाएगा फाइव डोजन, क्या दी फाइव डोजन, बुक से दी, ठीक, तो आप इसको बना सकते हैं बट डोजन को ना बनाएँ, ठीक है, तो आप इस चीज का ध्यान रखें। There are thousands of differently manufactured products, यहाँ पे ये सही है दोस्तों, यहाँ पे ये सही है, देयर आर थाउजेंड्स, क्योंकि यहाँ पे देखिए हमारा कोई नंबर नहीं यूज हुआ है आगे, ठीक है, नाउन एंड नंबर का यहाँ पे कॉम्बिनेशन नहीं है, तो इस केस में क्या करिए आप, इस केस में कह सकते देयर आर थाउजेंड्स ऑफ, या आप पीपल कह सकते हैं, there are, uh, millions of people, there are millions of viewers, there are the, billions of subscribers, you can say like that, ठीक है। इस केस में आप एस यूज कर सकते हैं, आपका नंबर नहीं है, नंबर और नाउन का कॉम्बिनेशन नहीं है, ठीक है। मैन्युफैक्चर प्रोडक्ट्स, प्रोडक्ट्स मीन्स एक से ज्यादा प्रोडक्ट, प्लूरल बना दिया। एस लगने का मीनिंग हम कह रहे हैं प्लूरल बनाने से, ठीक है। They stayed in 5 stars hotel और होटल्स। देखो होटल और होटल्स तो आप लिख सकते हो जैसे होमवर्क का, पर यहाँ 5 स्टार्स नहीं कीजिए क्योंकि आईफोन भी लगा है, वो तो मैं ऑलरेडी बता चुका हूँ। ही स्टेज, वो रहता है in 5 star hotels, once again same condition, तो एस नहीं लगाएँगे, ऑलरेडी बता चुका हूँ। Note, dozens of, hundreds of, millions of, billions of, pairs of, ये प्लूरल नाउन के साथ आता है क्योंकि डोजन्स है ना, जब आपने डोजन्स की बात की, डोजन मीनिंग एक, एक डोजन की बात हो रही है, यानी कि एक बंडल की बात हुई है। जब आपने यहाँ पे एस लगा दिया ना दोस्तों, इसका मतलब एक से ज्यादा बंडल की बात हुई है, ऑफकोर्स ये प्लूरल हो ही गया है, ठीक है। मैं कहूँ हंड्रेड्स ऑफ, अगर एस लगा तो हम बात कर रहे हैं एक से ज्यादा की, मिलियंस ऑफ एक से ज्यादा की, बिलियंस ऑफ एक से ज्यादा की, इस तरह से हम यूज करेंगे। ऑफकोर्स ये तो सेंस हमें पता ही चल रहा है, ये क्या होगा, प्लूरल नाउन होगा, बहुवचन, ठीक है। जैसे when we use preposition between a noun and the repeated the same noun will take singular verb, ठीक है। ये कैसे, जैसे आपको दो नाउन दिखेंगे, जैसे मैं कहूँ डे, डे बाय डे, तो यहाँ पे दोस्तों बाय जो है ये क्या है, प्रीपोजिशन है, बाय क्या है, प्रीपोजिशन है। अब यहाँ पे भी नाउन है क्योंकि डे क्या है, नाउन है, ये देखो डे क्या है, नाउन है, ठीक है। तो ये पता चल गया ये दो नाउन से मिलके बन रहा है डे बाय डे। तो यहाँ पे जो बाय है ना, ये आपका क्या है, प्रीपोजिशन। जब इस तरह से आपका जुड़ेगा तो आप इसको सिंपल रखें, सिंगुलर फॉर्म में रखें, ऐसे मत कीजिए days by days, days by days क्या हो जाएगा दोस्तों, ये रॉन्ग हो जाएगा। क्या हो जाएगा, रॉन्ग। एस नहीं लगाते हैं इस केस में, सिर्फ नॉर्मल रखते हैं। जैसे देखो टाउन आफ्टर टाउन, ये आफ्टर क्या है, प्रीपोजिशन है, तो एस नहीं लगाना है, टाउन आफ्टर टाउन होगा, ठीक है। वर्ड फॉर वर्ड होगा, फॉर क्या है, प्रीपोजिशन है, वर्ड फॉर वर्ड, ठीक है, एका एक, ठीक है, तो वर्ड फॉर वर्ड होगा, वर्ड्स फॉर वर्ड्स मत कीजिए, वर्ड्स फॉर वर्ड्स नहीं करना है, ठीक है। सिटी आफ्टर सिटी, ये वंस अगेन ये क्या है, प्रीपोजिशन है, ठीक है। City after cities after cities गलत हो जाएगा, सिटी आफ्टर सिटीज डेवलपिंग की एक एक करके जो सिटी है वो क्या हो रही है, डेवलप हो रही है, ठीक है, इस तरह से यूज करते हैं। He goes door to door, आप यहाँ पे देखिए वो हो जाता है डोर टू डोर। दोस्तों टू भी प्रीपोजिशन है, आप एक चीज का और ध्यान रखें, डोर्स टू डोर्स नहीं करना है। House after house was demolished, एक एक करके घर को ढहा जा रहा है, गिराया जा रहा है, ठीक है।
ठीक है, गिराया गया है, ठीक है, वॉज डिमोलिश्ड, गिराया गया है, ठीक है। Bus after bus is arriving, देखो ये नाउन, ये नाउन, ये preposition, same condition noun plus preposition plus noun, ये जो रहेगा ये सिंगुलर रहेगा दोस्तों। क्या रहेगा ये नाउन? सिंगुलर केस में होगा, उसे प्लूरल केस में ना बनाएँ। ये मैं अभी हम इसको सीख चुके हैं, ठीक है। Use of apostrophe with S, S के केस में एफेस्ट्रॉफ को कैसे यूज करते हैं ये देख लेते हैं। We use apostrophe for indicating possession sense. हम जानते हैं कि एस एस, जो हमारा जो एफेस्ट्रॉफ होता है, ये जो डॉट होता है इसको बोलते हैं एफेस्ट्रॉफ। जो हमको भी, जैसे मैं कहूँ तो कि राम्स बुक, राम की बुक, जो ये वाला होता है ना, ये हमारा अधिकार को दिखाता है। क्या दिखाता है? अधिकार, कि वो मेरी चीज है, ठीक है, वो मेरा है, ठीक है। जैसे मैं कहूँ कि ही, आ, आ, मैं कहूँ कि राम्स बुक, राम्स कार, ठीक है, राम्स हाउस, ठीक है, इस टाइप से। तो ये पोसेशन को दिखाता है। तो किस केस में हम देखो, लिविंग थिंग्स के लिए हम एपिस्ट्रोफ लगाते हैं, यानी कि जीवित, जीवित कोई चीज है, ठीक है, लिविंग थिंग्स के लिए। टाइम हो गया और वेट हो गया, वजन, और डिस्टेंस हो गई, दूरी, अमाउंट हो गया, और रिस्पेक्ट, रिस्पेक्टेबल वर्ड्स हो गए जो रिस्पेक्ट वाले हो, जैसे ऑनरेबल्स इस टाइप के, ठीक है। और पर्सनिफाइड नाउन्स हो गए, जैसे अर्थ हो गया, आपका नेचर हो गया, ठीक है, मून हो गया, सन हो गया, ठीक है, हेवनली ऑब्जेक्ट्स जैसे आपका सन है, अर्थ है, ये सब, ठीक है। पर्सनिफाइड मीन्स जो हमने वो करा है, जैसे नेचर हो गया, ठीक है, जो हम इंसानों ने उसको माना है, बल्कि जैसे हम कहेंगे कि नेचर्स ब्यूटी, हम कह देते हैं कि नेचर्स, नेचर्स ब्यूटी, ठीक है। एक्चुअली नेचर ब्यूटीफुल नहीं होता, ब्यूटीफुल का मतलब होता है सुंदर, सुंदर होता है, ठीक है, नेचर, बट हमने उसको क्या माना है, सुंदर माना है, किसने? इंसानों ने। किसने माना? इंसान। इसको बोलते हैं पर्सनिफाइड। पर्सनिफाइड मीन्स जो पर्सन ने उसको मॉडिफाई किया है, हमने उसको नाम दिया है, ये समझ लीजिए, ठीक है। नॉन लिविंग थिंग्स को छोड़ के हम नहीं यूज करेंगे लिविंग। जैसे द टेबल्स लेग, ये गलत हो जाएगा दोस्तों, क्योंकि टेबल क्या है, टेबल आपकी क्या है, निर्जीव है, इसमें जान नहीं है, तो इसमें एफेस्ट्रॉफ नहीं लगाते, ये रॉन्ग हो जाता है, ये इसमें नहीं लगाते हैं, ठीक है, रॉन्ग हो जाएगा। टेबल क्या है, नॉन लिविंग है, तो हम क्या करेंगे, the legs of table, legs करेंगे टांगे, और इस केस में हम ऑफ लगा देते हैं। जब नॉन लिविंग थिंग की बात होगी तो हम ऑफ लगाएँगे, द लेग्स ऑफ टेबल इस केस में, तब ये करेक्ट होगा, ठीक है, फिर ये करेक्ट हो जाएगा। हम क्या करेंगे, ऑफ लगा देते हैं नॉन लिविंग के केस में। जैसे ए बुक्स पेज, किताब का पेज, ये गलत हो जाएगा क्योंकि बुक्स वंस अगेन क्या है, नॉन लिविंग है, इसलिए रॉन्ग हो जाएगा। सही क्या होगा, पेजेस ऑफ बुक, देख रहे हो पेजेस प्लूरल हो गया, बुक के पेजेस की बात हो रही है, पेजेस ऑफ लगा देते हैं इस केस में, फिर ये करेक्ट हो जाता है। जैसे बॉयज एटीट्यूड, ये करेक्ट है क्योंकि बॉय क्या है, बॉय जो है, बॉय आपका देखो सिंगल की बात हो रही है, ऐसे ये किसके लिए लगाई, एपेस्ट्रॉफ को दिखाया, यानी किसका अधिकार दिखाया, बॉयज एटीट्यूड, किसका एटीट्यूड, बॉयज का, उस बॉय का एटीट्यूड यानी कि इसका पोसेशन। इस केस में हमने यहाँ पे एपेस्ट्रॉफ लगाया, इस केस में क्या करेक्ट है क्योंकि बॉय क्या है, लिविंग है, जीवित है, ठीक है, इस केस में ये सही है दोस्तों, ठीक। अब है a two kilometres journey, two kilometres journey सही है क्योंकि ये क्या है, किलोमीटर डिस्टेंस है, हम ऊपर बता चुके हैं डिस्टेंस में आप लगा सकते हो एपेस्ट्रॉफ, यानी कि ये लगा सकते हो ऊपर से, ठीक है। तो यहाँ पे देखो यहाँ लग गया, कोई दिक्कत नहीं है। और ए रुपीज वर्थ, ये रुपीज क्या है हमारा अमाउंट है, तो इस केस में ये यूज हो सकता है, रुपीज कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। नाइट्स जर्नी, ठीक है, ये करेक्ट है, नाइट्स जर्नी, क्योंकि नाइट्स किसको शो करता है, टाइम को, इसलिए नाइट्स में कोई दिक्कत नहीं है। ये metres length once again distance है, करेक्ट है। नेचर्स लॉ, मैंने कहा ये पर्सनिफाइड है, नाउन है नेचर्स, क्योंकि नेचर का कोई लॉ नहीं होता है, इसका कोई कानून नहीं होता नेचर का कानून, बट किसने कहा है, इंसान ने इसको कहा है कि नेचर का कानून होता है, यानी कि पर्सनिफाइड है, हम इंसानों ने बोली है ये बात, हम मानते हैं इस बात को कि नेचर्स का एक लॉ है, ठीक है, नेचर्स लॉ, तो इस केस में भी कोई दिक्कत नहीं है। सन्स फ्यूरी की जो गुस्सा है, ठीक है, किसका, सन का, सूर्य का गुस्सा, ये भी पर्सनिफाइड है क्योंकि कोई ऐसा नहीं है कि गुस्सा होता है क्या सन का, नहीं होता, बट हम इंसान मानते हैं कि सन का गुस्सा है, ठीक है, इसलिए ये भी पर्सनिफाइड, इसमें कोई दिक्कत नहीं है। ए बिक्स हॉलीडे, बिक्स क्या है, टाइम है, कोई दिक्कत नहीं है। एक किलो, किलोज वेट, ये वेट है, कोई दिक्कत नहीं है, जैसे कि मैं बता चुका हूँ ये ऊपर इनमें यूज कर सकते हैं हम वेट के केस में, डिस्टेंस के, एफेस्ट्रॉफी वाला, और नॉन लिविंग में नहीं करते हैं, ठीक है, जैसे समझा चुका हूँ यहाँ पे बुक्स और टेबल के केस में, ठीक है, कोई भी दिख जाए नॉन लिविंग वहां नहीं लगाता है। मोहन्स बुक, देखो ये करेक्ट है, क्यों, मोहन क्या है, लिविंग है, जिंदा है, ठीक है, एक जीवित है, जीवित इंसान है मोहन, इंसान है, तो मोहन्स बुक हो सकता है, कोई दिक्कत नहीं। कोर्ट्स ऑर्डर सही है, क्यों, कोर्ट क्या है, ऑर्डर रिस्पेक्टेबल नाउन है, कोर्ट क्या होता है, रिस्पेक्टेबल नाउन है, इसलिए यहाँ पे भी कोई दिक्कत नहीं है। At duties are, duty are, are भी क्या होता है, रिस्पेक्टेबल है, यहाँ पे भी आप यूज कर सकते हैं। अर्थ्स मोमेंट, ये क्या है, अर्थ्स मोमेंट, अर्थ का क्या, घूमना, अर्थ की घूर्णन, घूमना, रोटेशन, ठीक है, अर्थ्स मोमेंट, मूवमेंट, अर्थ्स मूवमेंट, घूमना उसका, ठीक है, इधर उधर हिलना। तो ये जो है ना, अर्थ क्या है, हमारी हेवनली बॉडी है, ऑब्जेक्ट है, या सन्स ठीक है, सनलाइट कह सकते हैं, ठीक है, क्योंकि हेवनली बॉडीज है तो इसमें हम यूज कर सकते हैं। ए डेज लीव, डेज क्या है, वंस अगेन टाइम है, तो आप यूज कर सकते हो, टाइम है डेज, ठीक है, टाइम को denote. At wits, at wits end, ठीक है, एट्स बिट्स एंड होता है कि बुद्धि, तो ये ईडियम है, ईडियम के केस में फिक्स्ड रहता है, हम इसमें यूज कर सकते हैं। ये जिसने ईडियम बनाया होता है ये उसके इस पे डिपेंड करता है उसने क्या यूज किया है, तो हम ईडियम को कभी भी चेंज नहीं करते हैं, चाहे रूल कुछ भी कह ले इंग्लिश का, ठीक है। और एट्स स्टोन्स थ्रो, अब देखो एट स्टोन्स थ्रो का मतलब होता है वेरी नियर, वेरी नियर, एकदम नजदीक, ठीक है, ठीक है। जैसे तुम कहोगे कि he lives, he lives at stone's throw, ठीक है, वो मेरे एकदम बगल में रहता है या एकदम नजदीक में रहता है, ठीक है, he lives at a stone's throw, ठीक। तो वेरी नियर होता, बहुत नजदीक होता है इसका। ये क्या है, इडियम है, इसका मीनिंग होता है बहुत नजदीक। तो यहाँ पे देखिए ए स्टोन्स थ्रो है, तो यहाँ पे भी स्टोन एक्चुअली आपको लग रहा है कि स्टोन क्या है, निर्जीव है, निर्जीव मतलब लिविंग नहीं है, ठीक है, जिंदा नहीं है स्टोन, ऑफ कोर्स सही है, बट ये क्या है दोस्तों, ये एक ईडियम है। इस पूरे ईडियम को देखिए, ये एक कहावत है जो बोली हुई बात है, ठीक है, इसको हम नहीं बदलते हैं किसी भी केस में। हाँ, स्टोन्स अगर दूसरे केस में यूज होता तो हम इस पे एपोस्ट्रोफ नहीं लगाते हैं। ये था एपोस्ट्रोफ का केस। अब अदर कंफ्यूजिंग टर्म्स देख लेते हैं। When two nouns having apostrophe individually, अलग अलग एपोस्ट्रोफ दो नाउन लगा रहे हैं तो उसको कैसे पॉसेसिव देखते हैं, ठीक है, प्लूरल सेंस और टेक प्लूरल वर्ब। जब प्लूरल सेंस होगा तो प्लूरल वर्ब। जैसे मैं कहूँगा कि Kapil's and Deepak's father are in government job. आप यहाँ पे देखिए, आप यहाँ पे नोटिस करें, कपिल, कपिल के पिता, ठीक है, और दीपक के पिता, ये दो लड़के हैं, इनके लिए एपोस्ट्रोफ यूज हुआ, यानी कि इनके पिताओं की बात हो रही है, एंड लगा है ना, तो fathers are in government job. इसका मतलब क्या हुआ, इसका मतलब हुआ कि दीपक के पापा अलग है और कपिल के पापा अलग है, ठीक है। तो ये क्या है, आर यूज करा हमने प्लूरल के केस में, क्योंकि सेंस हमारा यहाँ से निकल रहा है जब मैंने अलग अलग एपोस्ट्रोफ यूज किए हैं, इससे ये पता चलेगा इनके पिताजी अलग है, इनके पिताजी अलग है, बट दोनों, वो दोनों ही क्या है, गवर्नमेंट जॉब में है, ठीक है। तो ये तो है अलग अलग का केस। अब जब हम एपोस्ट्रोफ को दोस्तों एक नाउन में कहीं यूज कर लेते हैं तो सिंगुलर, जैसे Kapil and Ankit father is a teacher. अब आप इस केस में आप ये समझिए, देखो कपिल, ये कपिल और अंकित, आप पहले वाले नाउन पे नहीं, कपिल एक नाउन है और अंकित भी नाउन है, ठीक है। तो जो पहले वाला नाउन है इस पे मैंने अधिकार वाला एपोस्ट्रोफ नहीं लगाया, मैंने सेकंड में लगाया। जब मैंने सेकंड में लगाया खाली, तो ये हम खुद अंडरस्टैंड करेंगे कि जो कपिल और अंकित है ये, ये, ये वो क्या है आपस में, इनका रिलेशन क्या है, ब्रदर का है, क्या है, ब्रदर का है। फादर फादर इज़, देखो फिर मैंने सिंगुलर यूज करा, इज़ ए टीचर। तो आप ये समझिए एफेस्ट्रॉफ का इतना मीनिंग होता है, अलग अलग एफेस्ट्रॉफ लगे तो अलग अलग को रिप्रेजेंट करेगा, यानी कि एक से ज्यादा को, और किसी एक में ही हम एफेस्ट्रॉफ लगा रहे हैं। आप एक दूसरा नॉन भी कर लीजिए, अगर आप एक ही चीज को इंडिकेट कर रहे हैं, जैसे मैं इनके एक ही पिता की बात कर रहा हूँ, तो उस केस में मैं लास्ट वाले में लगा दूँगा एफेस्ट्रॉफ, यहाँ लगाने की जरूरत नहीं है। यहाँ की और आगे कितने भी हो, अगर वहाँ से हमारा खुद ही सेंस निकल जाता है कि ये किसी एक पर्टिकुलर इंसान की बात हो रही है, ठीक है। आई होप कि आपको समझ में आ गया होगा, ठीक है। अब देखते हैं avoid double apostrophe in this case below, ठीक है। कब एपोस्ट्रोफ को हम अवॉइड करते हैं? My husband assistant's father has expired, ये रॉन्ग होगा। हम क्या करें, the father of my husband, इस केस में क्या होगा, माई हस्बैंड्स असिस्टेंट्स फादर, देखो यहाँ पे भी एपोस्ट्रोफ लगाया, यहाँ पे भी एपोस्ट्रोफ लगाया, ये गलत होता है। डबल एपोस्ट्रोफ हम नहीं लगाते हैं। हम क्या कर देंगे, हम ये कह देंगे the father of my husband's assistant, ऐसे यूज करते हैं हस्बैंड्स के असिस्टेंट का। अब ये नहीं कहेंगे कि फादर का जो असिस्टेंट है उसका पिता, ये डबल डबल एपोस्ट्रोफ नहीं हटा देंगे, ऐसे इस फॉर्म में लिख देंगे the father of my husband's assistant है। पहले हम उसको रख देते हैं जिसकी बात हो रही है, मेन मुद्दा है उसको पहले रख दो, उसके बाद खुद ही सेंटेंस बन जाएगा। The father of my husband's, देखो हस्बैंड्स असिस्टेंट, जो पिता है मेरे हस्बैंड्स के असिस्टेंट के, हैज एक्सपायर्ड, ये करेक्ट है। Mister Rahul the college leaders, देखो दो दो बार एपोस्ट्रोफ लगाया, गलत कर देंगे। हम करेंगे द नॉमिनेशन, क्योंकि हम बात तो नॉमिनेशन की कर रहे हैं ना, तो क्या करेंगे, नॉमिनेशन को रखेंगे स्टार्टिंग में। The nomination of mister Rahul the college leader, ठीक है, the college leader was nominated by the member of the committee, ये इस तरह से यूज कर लेते हैं। देखो इस तरह से आपको कॉमा से ऐसे ऐड करेंगे, किस तरह से ये फॉर्म बनती है ये आपको धीरे धीरे समझ आ जाएगा। लास्ट लास्ट में सेंटेंसेस क्लॉजेज में मैं ये सब सिखा दूँगा। S is used with infinitive indefinite pronouns, ठीक है, sorry, S is used with in indefinite pronouns. जैसे देखो एस हम किस केस में, इस केस में हम एस को यूज करते हैं दोस्तों, समबडी इंडेफिनिट, जहाँ पे पता ही नहीं होता। अब समबडी की बात करता हूं मैं, हमें पता है कि समबडी मतलब कुछ होता है, कुछ लोग होते हैं, ठीक है, कोई लोग होते हैं, कुछ लोग होते हैं, पर ये नहीं पता होता कितने हैं, डेफिनेट नहीं होते हम इनके बारे में, डेफिनेट नहीं होते कि इतने होंगे ही होंगे, ठीक है, एक दो हो सकते हैं, तीन हो सकते हैं, बट इतना एक। तो देखो somebody, any, anybody, everybody, anybody, someone, ठीक है, वन, एवरी वन। तो आप देख रहे हैं ये जितने भी होते हैं ना, एनीबडी, समबडी, एवरीबडी, एनीवन, ठीक है, इनका सेंस कभी भी कंप्लीट नहीं होता है। मतलब ये क्या होते हैं, इंडेफिनिट होते हैं, इंडेफिनिट नेचर के प्रोनाउन होते हैं, हमें आइडिया ही नहीं आता कि कितने की बात हो रही है, ठीक है। एवरीबडी इज, देखो इसमें एस लगाना कोई दिक्कत नहीं है, इनमें हम लगा लेते हैं एफ स्टॉप, कोई दिक्कत नहीं। Everybody's business is nobody's business, ठीक है, जैसे समबडीज बुक, ये किसी की किताब है, नो वंस मैटर, ये किसी का मैटर नहीं है, नो वंस मैटर, ठीक है। देखो वंस भी क्या होता है, वन भी क्या होता है अपना, आ, ये इंडेफिनिट होता है, ठीक है।
इस केस में, ठीक है। No one's, no one, sorry, no one, no one भी क्या होता है हमारा, इंडेफिनिट होता है, नो वन, ठीक है, आइडिया नहीं होता कौन, ठीक। If else is used with indefinite pronouns, somebody's, anybody, nobody's, ठीक है, जब एल्स जो है इनके साथ यूज होता है तो हम याद रखना समबडीज के साथ हम नहीं लगाते हैं, एल्स के साथ हम क्या लगाते हैं, एल्स में हम ऐड करते हैं एफस्ट्रॉ, ये दोस्तों याद रखना, ठीक है। जैसे हम कहते हैं ना इट्स समबडीज एल्स, नहीं ये नहीं कहेंगे, हम कहेंगे इट्स समबडी एल्सेस। अगर ये की, कोई चीज है, कोई बैग है, ये किसी और का, ये कहना है। जैसे this bag is not yours, ये बैग आपका नहीं है, but it is somebody else's, ये कहेंगे। कुछ लोग क्या कहते हैं, ऐसे कह देते हैं this is not your yours, this is not yours but it is somebody's else, यहाँ पे एपिस्ट्रोफ लगा देंगे जो कि रॉन्ग है, हम एपिस्ट्रोफ लास्ट वाले में लगाते हैं। I follow you and nobody else's, देख रहे हो यहाँ पे लगा देंगे एल्सेस में, ना कि नोबडीज में लगाएँगे। I know your heart nobody's else, ठीक है, मैं आपके दिल को जानता हूँ, दूसरों को नहीं। तो देखो यहाँ नोबडीज लगाना गलत है, आपको यहाँ लगाना चाहिए था, तब ये सही होता है, ठीक, ठीक है। हु एंड हुज के केस कैसे सॉल्व करेंगे, हु एंड हुज का केस को कैसे देखेंगे, देखो आई नो अंकल्स कमिंग, इस केस में क्या होगा, हु एंड हुज, ठीक है। देखो पोसेसिव नाउन और प्रोनाउन टेक्स जीरंड I N G, ठीक है। जब ये यहाँ पे पोसेशन आएगा तो यहाँ पे वर्ब जो होती है ना, जैसे कम मने क्या होता है, आना होता है, आना, तो हम इसकी, इसको क्या कर देंगे, आई एन जी फॉर्म में कन्वर्ट कर देंगे, ठीक है, आई एन जी फॉर्म में, इसको बोलते हैं जीरंड। ये हम पढ़ेंगे वर्ब के चैप्टर में डीप में। फिलहाल क्या आप इतना जानना है आपको कि जो ये वर्ब फॉर्म आती है आई एन जी की फॉर्म में आती है, जीरंड है, कैसे है, ये हम वर्ब के चैप्टर में पढ़ने वाले हैं। फिलहाल आप इतना देखिए, जब भी एपिस्ट्रोफ आए तो उसके बाद अगर कोई वर्ब हमें यूज करनी हो तो हम किस में करते हो, आई एन जी फॉर्म जीरंड में, ठीक है। My father is called at my coming late at night. अब यहाँ पे दोस्तों ये बहुत ज़्यादा एरर पूछी जाती है एग्जामों में। देखो my father is called at, अगर मैं यहाँ मी करता हूँ, is called at me coming at night, नहीं मी मेरे पे, देखो मेरे को नहीं डांटते हो, ठीक है, मेरे फादर जो है ना मुझको डांटते मेरे पे नहीं, बट मेरा ले, रात को लेट आना उस पे मुझे डांट पड़ती है। उसके देखो my father is called at my, किसमें इज कॉल्ड करते हैं, डांटते हैं, एट माई कमिंग लेट, मेरा रात को लेट आने पे, मेरे पे नहीं बट कि मेरे लेट आने पे, इस देखो, ठीक है। तो कैसे बोलेंगे, my father is called, is called at my coming late at night, जो मैं रात को लेट आता हूँ उस पे नाराज होते हैं, ना कि मुझ पे। जैसे mother forbids our going outside home, अरे देखो आ, मना मम्मी मेरे लिए नहीं बट कि मैं हमारा बाहर जाने को मना करती है, आउटसाइड जाने को मना करती है, ठीक है। हु एल्स इज कमिंग, ये करेक्ट है, हु एल्स इज कमिंग।
Who is not possessive so it will take else without apostrophe. देखो हु का मतलब ही पॉसेसिव होता है, ठीक है, हु तो ये क्या करेगा इस केस में हमें वो लगाने की जरूरत नहीं है। हु क्या है, पॉसेसिव नहीं है, हु नहीं है, बल्कि हु का पॉसेसिव क्या होता है, हुज होता है। क्या होता है, हुज होता है पॉसेसिव हु का। हु मने होता है कौन, हु मने कौन होता है, हु मीन्स कौन, और हुज होता है किसका, ठीक है। जैसे हु एल्स इज कमिंग, कौन आ रहा है, ठीक है। Who is not possessive so it will take else without apostrophe, फिर एल्स आ जाता है, एफस्ट्रॉफ नहीं लगता है, ठीक। अब देखो who else is book this is this, ये किसकी बुक है, देखो हु एल्स इज, तो यहाँ पे एल्स इज नहीं लगाते हैं, क्यों, क्योंकि हु क्या है, हु, अ, अ, आपका देखो हुज, यहाँ पे देख रहे हो हुज, ये हुज है और एल्स आएगा, बुक इज दिस, ये करेक्ट हो जाएगा, ठीक है, ठीक। Whose is possessive of who, who का पॉसेसिव है मैं बता चुका हूँ, अधिकार के लिए हु का पॉसेसिव है, उसका अपने के लिए बोलते हैं हु को, ठीक है। So there is no need to denoting apostrophe. फिर हुज के साथ एफेस्ट्रोफ लगाने का क्या मतलब है, मतलब यहाँ हु एल्सेज नहीं लिखते हैं या हुज एल्सेज करने की, क्योंकि हु खुद ही क्या है, पॉसेसिव है, ये याद रखना, हु का पॉसेसिव है। जैसे आई का क्या होता है, माई, आई मने मैं होता है, और ये क्या होता है, मेरा, मेरा मतलब मेरा अधिकार है, अपना है मेरा, ठीक है। तो इस, इस तरह से हु का क्या हो जाता है, हु का होता है हुज, ठीक है दोस्तों, ऐसे करते हैं। अब है को रिलेट, को रिलेटिव रिलेशंस कैसे होते हैं, जैसे मदर इन लॉज बिहेवियर, इसमें आपको याद रखना है, जब हम मदर इन लॉ, देखो हम इसमें, अ, हाइफनेटेड, अ, यूज करते हैं, हाइफन यूज करते हैं, तो मदर, फिर यहाँ पे हाइफन यूज करा इन, फिर यहाँ हाइफन यूज करा, फिर लॉ, मदर इन लॉ, ठीक है। जब हम करेंगे तो प्लूरल, अगर एक से ज़्यादा मदर इन लॉ है तो उसमें आप यहाँ मदर्स इन लॉ नहीं कीजिए, यहाँ पे एस लगा दीजिए मदर इन लॉज, ठीक है, यहाँ पे लगा दीजिए एफ एस सॉरी, हाँ प्लूरल नहीं कह रहा हूँ, सॉरी। जैसे मैं कोई बात मतलब मदर इन लॉ के उसके अपने होने की बात करें कि जो मेरी मदर इन लॉ है उसका व्यवहार कैसा है, अगर मैं उस सेंस में कहूँ कि मदर इन लॉज का व्यवहार यानी कि उसका व्यवहार, तो उसके लिए मुझे इस वाले में लॉज, यहाँ मदर्स में मत कीजिए आप एफ स्टॉप, आप लास्ट लॉज में लगा दिए, इससे बन जाएगा इसका पूरे का पूरा पोसेसिव, ठीक है। जैसे मेड सर्वेंट्स प्रेजेंस, तो मेड्स यहाँ पे ऐसे मत करें, ऐसे करना रॉन्ग हो जाएगा अगर आप ऐसे कर रहे हो, मेड्स सर्वेंट ऐसे लिख रहे हो, ये गलत हो जाएगा, सॉरी हाँ ऐसे ये गलत हो जाएगा, बट आपको यहाँ नहीं, यहाँ एफ यूज करना है। सिस्टर इन लॉज, देखो यहाँ मैरिज कि सिस्टर इन लॉज मैरिज मतलब मेरी साली की शादी, ठीक है। तो इस तरह से यहाँ पे ब्रदर्स इन लॉज कार, देखो अब ब्रदर्स में भी कर दिया, लॉज में भी नहीं, यहाँ पे लगाने की जरूरत ही नहीं है। अगर मेरे साले की मैं कहूँ कि मेरे साले की कार, तो यहाँ क्या कर दूंगा, ब्रदर, ब्रदर इन लॉज, तो यहीं पे हम लगा देंगे एपेस्ट्रोफ, ठीक है। लास्ट वाले में लगाते हैं इस केस में जब हाइफनेटेड हमें कहीं दिखे नाउन, ठीक।
इस तरह से यूज करते हैं, ठीक है दोस्तों। तो चलो इसको पूरा फिनिश ही कर देते हैं, थोड़ा सा ये लास्ट बचा हुआ है। अब यहाँ पे देखिए आप, यहाँ पे क्या कह रहे हैं, pronouns, pronouns are written by omitting apostrophe S is added. देखो अब जैसे इन केस में हम हटा देते हैं एपोस्ट्रोफ, जैसे योर सिंसियर, सिंसियरली, क्योंकि योर, योर का क्या होता है, ये योर, योर होता है यू का, ठीक है, पॉसेसिव, ठीक है। इस केस में हम नहीं लगाते हैं, एडजेक्टिव फॉर्म्स हो गई, इस केस में हम नहीं यूज करते हैं, इसलिए हम सिंसियरली लगा रहे हैं। दिस बैग इज हर्स, ये उसका बैग है, ठीक है। ये हम प्रोनाउन में पढ़ेंगे कि कैसे ये यूज होता है, ठीक है। ये क्या है, पॉसेसिव प्रोनाउन है, हर्स क्या है, पोसेसिव प्रोनाउन है। इसी तरह योर एडजेक्टिव हो गया और योर्स क्या हो गया, पॉसेसिव एडजेक्टिव, ऐसे पोसेसिव प्रोनाउन सॉरी, ठीक है। तो दिस बैग इज हर्स, ये उसका बैग है। दिस इज हर बैग, यहाँ पे देखो पोसेसिव क्या है, ये एडजेक्टिव है। हर क्या है यहाँ पे, पोसेसिव एडजेक्टिव है। This is her bag, this is her bag, ठीक है। अगर आप वर्ब के बाद नाउन रख रहे हैं तो उस केस में आप लिखते हैं एडजेक्टिव को पहले, क्योंकि बैग ये हमेशा बाद में आता है। क्या एडजेक्टिव के बाद हमेशा नाउन आएगा, यहाँ देख भी पा रहे होंगे आप, ये एडजेक्टिव होगा अगर बाद में आपको नाउन दिख रहा है, क्योंकि बैग क्या है, नाउन है। यहाँ पे अब दिस बैग इज, अगर हमने बैग पहले लिखा है तो यहाँ पे हमको रखना होगा हर्स, हर नहीं लिख सकते, दिस बैग इज हर, ये गलत हो जाएगा। यहाँ पे हम प्रोनाउन नहीं यूज करते हैं, फिर हमें क्या यूज करना पड़ेगा, पोसेसिव प्रोनाउन यूज करना पड़ेगा यहाँ पे अगर बैग हमने पहले लिखा है। अगर हमने बाद में लिखा है बैग, यानी कि नाउन को लास्ट में लिखा है, तो नाउन से पहले आता है एडजेक्टिव, तो ये एडजेक्टिव रखते हैं हम इस केस में। इट्स कलर, ठीक है, इट्स क्या है, पॉसेसिव। आपको थोड़ा इस इट्स में कभी-कभी हमने शॉर्ट फॉर्म में ऐसे देखा होता है दोस्तों, ये इसका पॉसेसिव नहीं होता है, पॉसेसिव केस इट्स ये होता है, इट्स ये होता है। जब कभी आपको ये वाला दिखे ना तो इसका मतलब होता है इट इज, इसका मतलब क्या होता है, इट इज, ये इट इज है, कंफ्यूज मत होना। अगर आपको कहना कि it's bag, it's taste, suppose आप कह रहे कि इट्स टेस्ट, इसका स्वाद, तो ये वाला इट्स आएगा, अब ये वाला नहीं आएगा, ये वाला नहीं करना है, क्योंकि इसका मतलब होता है इट इज टेस्ट, तो गलत हो जाएगा ना। इसका मतलब इट इज होता है और ये होती पॉसेसिव फॉर्म। तो इट्स कलर यानी कि इसका कलर, ये पॉसेसिव फॉर्म ये वाली है, एफेस्ट्रॉफ नहीं लगेगा इसमें, याद रखना, ठीक है। अगर इट्स माई बैग, देखो इट इज माई बैग, ये इसका मीनिंग, इट्स, इट्स का मीनिंग ये वाला होता है एपोस्ट्रोफ का मतलब, तो यहाँ पे ध्यान रखें आप इस चीज का। क्या आप पॉसेसिव यूज कर रहे हैं तो ये वाला कीजिए, ना कि ये वाला। If nouns have already had their s at the end of, so be Put apostrophe at the end of the noun and show plural noun, ठीक। इस केस में हम क्या है, प्लूरल नाउन शो करते हैं, ठीक है। जैसे गर्ल्स हॉस्टल, अब यहाँ पे क्या करते हैं हम, गर्ल्स है ना, तो गर्ल्स हॉस्टल, तो एक चीज आपको याद रखनी है दोस्तों, अगर आप कहोगे कि देखो जो हॉस्टल होगा ना, माना गर्ल हॉस्टल है, गर्ल, गर्ल्स के लिए हॉस्टल है, गर्ल का हॉस्टल है, आप बताइए क्या ये सेंस है कि एक गर्ल के लिए हॉस्टल होगा? एक तो ये होती है गर्ल, या हम ये कह सकते हैं गर्ल्स हॉस्टल, यानी कि इसका मतलब तो गर्ल माने क्या होता है, गर्ल हमारी लड़की है, एक सिंगल लड़की की बात हो रही है, क्या उसका हॉस्टल हो सकता है? पॉसिबल ही नहीं है, हॉस्टल तो एक से ज्यादा का होगा ना, तो ये कहना गलत होगा, ये वाला हमें कहना पड़ेगा गर्ल्स, गर्ल्स मीन्स एक से ज्यादा, जब एस लग जाएगा तो इसका मतलब मोर देन वन गर्ल्स, यानी कि बहुत एक से ज्यादा लड़कियाँ, जब ऐसा होगा तो वो हॉस्टल हो सकता है। इस केस में क्या होता है, हम जो है ना प्लूरल के केस में पूरा गर्ल्स लिखे तब लगाइए एपोस्ट्रोफ, इसका मतलब लड़कियों का हॉस्टल। जैसे बॉय है तो बॉय है तो ये, ये कहना तो दोस्तों गलत ही हो जाएगा ना, अगर मैं कहूँगा बॉयज हॉस्टल ये कह दूँ, या बॉयज स्कूल कह दूँ, तो ये, या मैं बॉयज स्कूल कह दूँ, तो ये तो गलत हो जाएगा ना, क्योंकि बॉय एक है ना, ये तो एपोस्ट्रोफ यूज करा हमने, तो इन एक का कभी हॉस्टल या स्कूल नहीं होता है, तो आपको कहना पड़ेगा बॉयज पूरा की लड़के। तो इस केस में जब एस आपको दिख जाए तो आपको एपोस्ट्रोफ यहाँ लगाना होता है बॉयज, फिर ये पूरे बॉयज के लिए कहेगा, प्लूरल के लिए एपोस्ट्रोफ यहाँ लगा के, ठीक। तो ये हो गया बॉयज हॉस्टल, देखो करेक्ट, ठीक। और इस तरह से बॉयज के लिए भी मैं बता चुका हूँ, तो इस तरह से हम यूज करते हैं। I have been working in a women's hostel, आप देख रहे हो वोमेन्स हॉस्टल होगा, ठीक है, यहाँ पे लगा सकते हैं। क्यों दोस्तों, देखो वोमेन जब हमारा ई लगता है ना, ये जो वोमेन होती है होती है औरतें, क्या होती है, औरतें, एक से ज्यादा। और जब मैं कहता हूँ वोमेन, यहाँ पे ए एन होता है, तो इसका मतलब होती है एक औरत, इसका मतलब होती है एक औरत, इसका मतलब औरत है और इसका मतलब औरतें हैं, ठीक है। तो इस केस में तो हम ऐ-, ऐसे एस लगा के इस तरह से कह सकते हैं, बट इस केस में नहीं कह सकते हैं, क्योंकि एक औरत का हॉस्टल नहीं हो सकता, एक औरत के लिए कॉलेज नहीं हो सकता, एक औरत के लिए आपका ना कोई भी, अ, कोई एक पर्टिकुलर हो जहाँ पे एक से ज़्यादा के लिए जो चीज़ बनाई होती है, ठीक है, तो ऐसा हो नहीं सकता। तो यह हम इस तरह से यूज करेंगे। एंड्स विद हिसिंग साउंड्स, जिसकी साउंड जैसे पीस है ना, ठीक है, फॉर पीस सेक, ठीक है, तो जब भी पीस है ना, पीस की जो साउंड आ रही है, सी की साउंड आ रही है लास्ट में, तो उस केस में हम यहीं पे करा देते हैं एपोस्ट्रोफ, वहाँ पे एस लगाने की जरूरत नहीं होती है, क्योंकि सी की साउंड हमें मिल जाती है। जैसे फॉर जीसस सेक, जैसे से होता है ना, जैसे जो भगवान है, ठीक है, जैसे, तो उसके यहाँ पे एस लगाने की जरूरत नहीं है।
सॉरी यहाँ एस यहाँ पे जैसे तो पूरा देखो, जय स, जैस ये इतना नहीं लिखेंगे हम, ये जैसे पूरा आएगा, एस का साउंड हमें मिल रहा है तो यहीं लगा देते हैं। जैसे पीस में हमें ये होना तो एस यहाँ पे यहाँ पे ये वाला एस लगाने की जरूरत नहीं है एडिशनल। जैसे गणेश आइडल, अब गणेश को आप प्रोनाउंस करोगे तो गणेश सी की साउंड आ रही है ना, तो ऑलरेडी आ रही है, तो यहीं लगा दीजिए, अलग से एस करने की जरूरत, गणेश से नहीं करने की जरूरत, ये एस लगाने की जरूरत नहीं है, यहीं पे कर दीजिए। जब भी आपको एस की साउंड कहीं दिखे और आपको उसको बनाना है, जैसे आइडल की गणेश की मूर्ति, गणेश की मूर्ति, तो उसके लिए क्या बोलेंगे, गणेश, गणेश, गणेश से ये करने की जगह गणेश आइडल कहेंगे, ठीक है, गणेश की मूर्ति, तो यहाँ पे एस लगाने की जरूरत एक्स्ट्रा नहीं है, ठीक है दोस्तों। तो इसी के साथ आपका नाउन का चैप्टर फिनिश हुआ और आगे पढ़ेंगे हम प्रोनाउन का चैप्टर, ठीक है। अगर दोस्तों आपको ये पूरा का पूरा कोर्स खरीदना है, ठीक है, ये पूरा का पूरा कोर्स देखना है और या आपको इसके लिए नोट्स खरीदना है, तो इसी वेबसाइट पे prdfact dot in, ठीक है, इसी वेबसाइट पे आपको बुक मिल जाएगी। कितने, वन फोर्टी नाइन रुपीज़ उसका प्राइस है। आपके नोट्स के तरह वो काम करेगी। जब आप ये वीडियोस देख लोगे तो उसको आप रिवीजन के लिए उसे यूज़ करें, आप फास्ट रिवीजन हो जाएगा उससे, बहुत ज़्यादा क्लैरिटी आ जाएगी। एक या दो बार कर लीजिए, आपकी ग्रामर परफेक्ट हो जाएगी, कुछ भी चीज़ मिस नहीं होने वाली है। Thank you guys. और आपको मेरा यूट्यूब चैनल है, वहाँ पे भी आप जाके बहुत सारी वीडियोस देख सकते हैं, बॉकेव की वीडियोस है, बहुत सारी, बहुत सारे कंटेंट वहाँ पे आपको मिलेगा। So thank you so much, मिलते हैं नेक्स्ट टॉपिक के साथ, प्रोनाउन।